आज हम बना रहे हैं hare pattedar sabji, चवली की भाजी, पोचा की भाजी। इसको तरह तरह का नाम से इस भाजी को जानते हैं। आप इस सब्ज़ी को किस नाम से जानते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। इसके हम पत्ते चूट लेंगे और बारीक बारीक पत्ते चूट लेंगे, नरम डंडिया भी हम साथ में चूट लेंगे और डंडे इसके फेंक देंगे और इसको हम धो लेंगे। धोने के बाद इसको हम बारीक बारीक काट लेंगे। ये आयरन से भरपूर सब्ज़ी है। इसका छोंक लगाएँगे। यहाँ पे हमने दो चम्मच हमने तेल रखा है, उसमें हम डालेंगे वन फोर चम्मच हींग। हींग से इसकी सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और हम यहाँ डालेंगे राई एक चम्मच और एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। अच्छे से भून जाएँगे। उसके बाद हमने यहाँ पे लंबे लंबे दो प्याज काट रखे हैं, उसको हम डालेंगे और इसको अच्छा सा भूनेंगे। हल्के से भूनने के बाद हमने जो सब्ज़ी काट रखी है वो हम इसमें डालेंगे और इसको मीडियम आंच पर हम चलाते रहेंगे। अब इसको पकाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे। नमक हमने एक चम्मच डाला है। इससे सब्ज़ी जल्दी पकती है। और इसको एक से दो मिनट के लिए हम चलाएंगे, जब तक कि इसका पानी नहीं सूख जाता। जब हम इसको चलाते रहेंगे। अब अच्छा से जब पानी सूख जाएगा तब हम इसमें इसका मसाला ऐड करेंगे। इसमें मसाला बहुत ही सिंपल डलता है और बहुत ही जल्दी बनने वाली सब्ज़ी है। मसाले में हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच हम मिर्ची डालेंगे। मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। बस थोड़े से ही मसाला में यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इसका पानी पूरा सूखने तक हम इसको पकाएंगे। बस पकने में भी इसको पाँच मिनट का समय लगता है। यह सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। आप इसमें अमचूर पाउडर या इमली भी डाल सकते हैं। अब हम इसको सर्व करेंगे बाउल में। आप इसको गर्मा गर्म पराठे या गर्मा गर्म रोटी के साथ आप खाएं। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये हमारी चवले की सब्ज़ी बन के तैयार है। Thank you so much.